सर्दियों में बहुत ही अच्छे हरे मटर आते हैं, तो आपने उनका फ़ायदा उठाया कि नहीं? हेलो दोस्तों, मैं हूं निर्मला, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मटर मशरूम की मेरे स्टाइल में बनी ऐसी सब्जी की रेसिपी जिसे खाकर आप पूरी सर्दियाँ ताज़ा हरे मटर का फ़ायदा उठाते हुए ये सब्जी बार बार बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाते हैं ऐसा मशरूम मटर जिसे खाकर खुल जाएगा आपके लिए सबकी तारीफ़ों का शटर। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। साथ ही मेरी ऐसी और भी मज़ेदार वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इस हेल्दी और टेस्टी मटर मशरूम को बनाने के लिए मैंने लिए हैं प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और काजू। अब सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो हरी मिर्च, अदरक और प्याज है उन्हें इस तरह से रफली चॉप कर लेंगे। तो टमाटर को भी मैंने इसी तरह से काट करके ले लिया है। तो ये तैयारी हमने कर ली है। तो अब गैस पर चढ़ाएंगे एक पैन। अब पैन के अंदर 1 से 2 चम्मच तेल डालकर इसे भी गर्म कर लें। और जब तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर डालें 2 मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए, इसी के साथ डाल दें लहसुन। तो ये मैंने 7 से 8 लहसुन की कलियां ली हैं और 8 से 10 काजू डालकर तीनों चीज़ों को लो टू मीडियम फ्लेम पर कुछ देर के लिए पका लेते हैं। सारी चीज़ों को 2 से 3 मिनट पकाने के बाद अब इसके अंदर हरी मिर्च भी ऐड कर लें और इसी के साथ अदरक और टमाटर भी ऐड कर लें। तो यहाँ पर प्याज को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, तो जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए तब इसमें टमाटर भी ऐड कर लें, तो इससे जो प्याज होगा वो ज़्यादा ओवर कुक नहीं होगा। अब पैन को कवर करके सारी चीज़ों को अच्छा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो लगभग 5 से 6 मिनट में सारी चीज़ें बढ़िया सॉफ्ट हो जाएंगी। अब इन सारी चीज़ों का हमें पेस्ट बनाना है, तो इसके लिए इन्हें ठंडा होने देते हैं। तब तक हम ताज़ा हरे मटर लेंगे। तो मैंने 500 ग्राम हरे मटर ले लिए हैं और मटर को मैं पहले ही थोड़ा बॉईल करके ले रही हूँ, तो इससे आगे हमारा समय भी बचेगा। और साथ ही जब हम मटर को सिंपल पानी में बॉईल करते हैं तो ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं। वहीं यदि सब्जी में मटर को बॉईल किया जाता है तो वो जल्दी से सॉफ्ट नहीं होते हैं। तो मटर को 5 से 6 मिनट बॉईल करने के बाद इसे चेक कर लेते हैं। तो देखिए मटर अच्छे से टूट रहा है और हल्का क्रंच भी इसमें बरकरार है। तो अब मटर को हम बाहर निकालेंगे और जब मटर को बाहर निकालें पानी से तो इन्हें ठंडे पानी में डालें, तो इससे मटर श्रिंक नहीं होंगे और मटर का हरा कलर बरकरार रहेगा।
इस तरह से बॉईल की हुई मटर को आप फ्रीजर के अंदर लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। मटर बॉयल हो गए हैं तो अब हम मशरूम भी काट करके तैयार कर लेते हैं। तो मैंने 300 ग्राम मशरूम लिए हैं और मशरूम का ये जो टेल वाला हिस्सा होता है इसे ऊपर से थोड़ा कट कर लेंगे और मीडियम साइज के मशरूम है उसे मैं इस तरह 4 पीसेस में काट करके तैयार कर रही हूँ। यदि छोटे साइज के हैं तो फिर आप 2 हिस्सों में इन्हें काट सकते हैं। तो सारे मशरूम काट कर मैंने एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लिए हैं और अब मशरूम के अंदर हम हल्का गर्म पानी डालकर इन्हें अच्छे से धो लेंगे ताकि जितनी भी इम्प्योरिटीज़ इनके ऊपर लगी हुई हैं वो निकल जाएं। अब इस पानी में से मशरूम को निकाल कर हम दोबारा इन्हें साफ़ पानी में ही डालेंगे, क्योंकि मशरूम यदि ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये काले पड़ने लग जाएंगे। तो जिस बोल में हमने मटर निकाले थे उसमें भी पानी साफ़ ही था, तो उसी में हम मशरूम भी डाल देंगे। इस सब्जी में मटर और मशरूम की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जो चीज़ें हमने ठंडे होने के लिए रखी थी वो भी ठंडी हो गई हैं, तो एक ग्राइंडर जार में इन्हें ट्रांसफ़र करके इनका फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये एकदम स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए अब लेंगे एक कढ़ाई और कढ़ाई के गर्म होते ही इसके अंदर 1 से 2 चम्मच तेल गरम कर लेंगे। आप चाहें तो ये सब्जी सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। सब्जी में अच्छा फ्लेवर आए इसके लिए मैं इसमें 1 क्यूब बटर भी ऐड कर रही हूँ। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, बटर मेल्ट हो जाएगा, इसमें डालेंगे 1 तेज पत्ता, 1 बड़ी काली इलायची और 1 छोटी चम्मच जीरा डालकर इन तीनों चीज़ों को कुछ सेकंड के लिए तेल के अंदर पका लेते हैं। फिर तैयार किया गया पेस्ट डालकर इसे 5 से 6 मिनट तब तक पकाएंगे जब तक कि ये पेस्ट गाढ़ा ना होने लग जाए और इसमें से ऑयल सेपरेट ना होने लग जाए। तो 5 से 6 मिनट इस पेस्ट को पकाने पर ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो इस स्टेज पर इसमें पाउडर मसाले भी ऐड कर लेंगे। तो 2 चम्मच लेंगे धनिया पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर अब इन पाउडर मसालों को भी इस पेस्ट के साथ अच्छे से पका लेंगे। अब 2-3 मिनट जब इसे पकाएंगे तो पेस्ट और गाढ़ा हो जाएगा, साथ ही इसमें से ऑयल सेपरेट होने लग जाएगा। तब इसमें हम मशरूम और मटर डालकर इस पेस्ट के अंदर मटर मशरूम को 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और अब इसमें ग्रेवी के कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग इसमें गर्म पानी ऐड कर लें। जब भी सब्जी बनाएं तो इसके बीच में जब आपको पानी ऐड करना हो तो हमेशा गर्म पानी ही ऐड करें, तो इससे कुकिंग प्रोसेस स्लो नहीं होगी और सब्जी का कलर भी अच्छा आएगा। अब कढ़ाई को कवर करके 10 मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया है। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी पहले की अपेक्षा थोड़ी गाढ़ी हो गई है और धीरे धीरे ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। यदि आपको ज़्यादा ड्राई सब्जी पसंद है तो उसके अकॉर्डिंग आप पानी की मात्रा घटा सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने 1 चम्मच कसूरी मेथी ली है और कसूरी मेथी को हम लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। ऐसा करने से कसूरी मेथी का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा और ये इजीली इस तरह से क्रश हो जाएगी।
फिर इसमें हम आधे चम्मच गरम मसाला भी ऐड कर लेंगे और सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए इसमें 1 छोटी चम्मच चीनी भी ऐड कर लें। बढ़िया से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद 2 से 3 मिनट इस सब्जी को और पकाएंगे। अब इसके अंदर मैं 1 चम्मच दूध की मलाई डालकर इसे भी मिक्स कर रही हूँ, तो इससे सब्जी का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। लास्ट में डालेंगे इसके अंदर कुछ बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और ये हमारी बहुत ही टेस्टी हेल्दी मटर मशरूम की सब्जी बनकर के तैयार है। यदि आपके घर में मशरूम खाना किसी को पसंद नहीं है तो आप एक बार इस तरीके से मशरूम मटर की सब्जी बनाएं, यकीन मानिए सबको बहुत पसंद आएगी। तो जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें प्लीज़ अपने सुझाव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मैं फिर से मिलूँगी आपको एक ऐसी और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।